लव शब्द को सुनते हैं तो हमारे अंदर एक अजीब सी हलचल होती है। यह हलचल हमारे दिल से लेकर शरीर तक होती है। लव स्टोरी पढ़ने पर आपको भी प्रेम की हलचल देखने को मिलेगी। एक लड़का था जिसका नाम सूरज था। सूरज बहुत ही खुश मिजाज और प्यार से भरा इंसान था। वो एक दिन एक लड़की को देखता है और उसे प्यार हो जाता है। उस लड़की का नाम दिव्या था। दिव्या भी सूरज के प्यार को समझ गई और दोनों के बीच प्यार की कहानी शुरू हो गई। सूरज और दिव्या हर दिन एक साथ में वक्त बिताते और प्यार के बारे में बातें करते थे। एक दिन सूरज ने दिव्या से शादी का इजहार किया और दिव्या ने भी हाँ में जवाब दिया। दोनों की शादी हो गई और वो खुश रहने लगे। कुछ सालों बाद दिव्या के साथ कुछ मुश्किल मुश्किलें आ गईं और वो खुद से डिप्रेशन में चली गई। सूरज ने हर वक्त दिव्या का साथ दिया, लेकिन कुछ काम नहीं आया। फिर एक दिन सूरज ने एक ऐसा ट्रिप प्लान किया जो दिव्या के लिए बहुत स्पेशल था। वो दोनों एक रोमांटिक और शांत जगह पर चले गए, जहाँ पर सूरज ने दिव्या को फिर से प्यार का इजहार किया और पुरानी बातें याद कराईं, जिससे दिव्या फिर से खुश हो गई और दोनों के बीच प्यार में फिर से नया जोश आ गया। अब वो हर वक्त साथ में रहते और प्यार के बारे में बातें करते। धीरे धीरे दिव्या का डिप्रेशन दूर हो गया और वह पूरी तरह से नॉर्मल हो गई। इस तरह सूरज ने अपने प्यार और समझदारी से दिव्या को ठीक किया और अपने प्यार को दोबारा नयापन दिया। स्टोरी पसंद आए तो लाइक ज़रूर।